आउटर स्पेस में किसी वस्तु द्वारा तय की गई दूरी उसके द्वारा उस दूरी को तय करने में लिए गए समय के सीधा समानुपात है। मान लीजिए कि वो वस्तु ना तो त्वरित यानी एक्सेलरेट हो रही है और ना ही उस पर कोई नेट बल लग रहा है। मुझे लगता है कि यहाँ किसी विशेष वस्तु के बारे में बात हो रही है, तो किसी विशेष वस्तु द्वारा तय की गई दूरी सीधा समानुपात है उसके द्वारा उस दूरी को तय करने में लिए गए समय के। अगर हम इसे कांस्टेंट ऑफ प्रोपोर्शनैलिटी और सीधे समानुपात यानी डायरेक्ट वेरिएशन के रूप में सोचते हैं तो हम कह सकते हैं कि दूरी d बराबर अचर यानी कांस्टेंट k गुणा ली गई समय t होगी, क्योंकि तय की गई दूरी लिए गए समय के सीधा समानुपात है। अगर एस्टेरॉयड 3000 माइल्स की दूरी 6 घंटे में तय करता है तो कांस्टेंट ऑफ प्रोपोर्शनैलिटी बराबर क्या होगा? यहाँ दूरी बराबर 3000 माइल्स है, इसलिए यहाँ d मतलब 3000 माइल्स बराबर कांस्टेंट k गुणा 6 घंटे होगा। अब k का मान निकालने के लिए यहाँ बाएँ पक्ष को 6 घंटे से विभाजित करते हैं और दाएँ पक्ष को भी 6 घंटे से विभाजित करते हैं। यहाँ 3000 को 6 से विभाजित करने पर 500 मिलता है और यहाँ 6 को 6 से विभाजित करने पर 1 बचेगा और ये आवर्स रद्द हो जाएँगे। तो अब हमारे पास 500 माइल्स प्रति घंटे बराबर k बच गया है। इसलिए हम कह सकते हैं कि कांस्टेंट ऑफ प्रोपोर्शनैलिटी बराबर 500 माइल्स प्रति घंटे होगा। प्रश्न में प्रयोग किए गए टर्म के आधार पर हम इसे कांस्टेंट ऑफ वेरिएशन भी कह सकते हैं।